Hello everyone, welcome to today's video. Market आज भी लाल है, काफ़ी डार्क लाल है एंड बिटकॉइन ने जो मूवमेंट करी है वो हमारे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से थी। थोड़ा सा एक अपसाइड हमें देखने को मिला अपने सपोर्ट से, उसके बाद सपोर्ट ब्रेक और सीधा नीचे गिरे हैं। इथीरियम का हमारा शॉर्ट था जो हमने आपको कल दिया था, जो कि हमने बोला था कि सपोर्ट से नीचे कैंडल क्लोज होते हैं आपको करना है। थोड़ा सा ऊपर गया उसके बाद इथीरियम, बट उसके बाद सीधा नीचे गिरा है एंड वो शॉर्ट अब प्रॉफिट में है। आज की वीडियो में देखते हैं कि हमें क्या देखने को मिल रहा है मार्केट से, क्या हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, कि आपका ट्रेडिंग प्लान होना चाहिए एंड किस चीज़ों के अलॉन्ग आपको सारे के सारे प्राइस मूवमेंट को देखना है। Let's get to chart. तो सबसे पहले हीट मैप देखते हैं हर बार की तरह। तो हीट मैप भी बिल्कुल लाल लाल है। आज तो हमें बहुत कम यहाँ पे ग्रीन चीज़ें दिख रही है, ऑलमोस्ट सभी लाल है, सब कुछ ही गिर रहा है। तो इसका मतलब है कि बाइंग की बहुत प्यारी अपॉर्चुनिटी हमें यहाँ पे मिलने वाली है। तो बिटकॉइन को सबसे पहले हम यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। तो बिटकॉइन ने अपना जो सपोर्ट है, जो येलो सपोर्ट है जिसके बारे में हमने कल बात करी थी, वो यहाँ पे ब्रेक कर दिया है। छोटा सा बाउंस यहाँ पे मार्केट में आया, ठीक है, सपोर्ट से बाउंस आता ही है, मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था। यहाँ से हमें एक शॉर्ट टर्म अपसाइड देखने को मिल सकता है एंड हमने वैसे ही देखा कि मार्केट शॉर्ट टर्म में ऊपर गया और उसके बाद फिर नीचे आ गया है, ठीक है। ये भी बताया था कि रिजेक्शन एरिया के बहुत पास है, तो एक साइडवेज मूवमेंट या फिर एक रिजेक्शन डंप यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है। तो हमें रिजेक्शन डंप देखने को मिला है एंड मार्केट फिर से नीचे जाना कंटिन्यू करा है। नेक्स्ट सपोर्ट एरिया हमारे पास रहेगा thirty six thousand eight hundred dollars पे and thirty seven thousand two hundred dollars पे। इन एरियाज़ को आपको वॉच आउट करना है, वहाँ पे आपको एक सपोर्ट थोड़ा सा मिल सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं थोड़े लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की। इसको भी हम तीन चार दिन से ट्रेस कर रहे हैं एंड देखते हैं कि प्ले आउट करता है या नहीं करता है। इसमें क्या है हमारे पास, इसमें हमारे पास है कि फोर आवर के चार्ट में हम बिटकॉइन को यहाँ पे ट्रेस कर रहे हैं, तो एक रेंज बाउंड मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है जो कि पाँच जनवरी से चल रहा है और इस ट्रेंड लाइन के अलॉन्ग वो रेंज बाउंड मूवमेंट है। तो उसके हिसाब से हमें एक पॉकेट मिलना चाहिए thirty six thousand two hundred dollars के आसपास, जहाँ पे हम अच्छी बाइंग कर सकते हैं, लॉन्ग ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से एक अच्छा अपसाइड हमें देखने को मिल पाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान में रखना, ठीक है, इसको भी आप बना सकते हो आराम से, दो लाइन्स को कनेक्ट करना है एंड देखेंगे हम ट्रेंड लाइन कैसे यहाँ पे वर्क करती है। फिर चलते हैं इथीरियम पे। कल हमने आपको इथीरियम का एक क्लियर शॉट दिया था कि इस लाइन के नीचे से हम ब्रेकडाउन देख सकते हैं, इथीरियम का ब्रेकडाउन हुआ है और यहाँ पे जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न था वो पूरा ढंग से तो नहीं बना, लेकिन रफली रफली आपको देखने को मिल सकता है कि ब्रेकडाउन यहाँ पे हो सकता है। नेक्स्ट हमारा सपोर्ट रेंज रहेगा ट्वेंटी थ्री एटी से ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी तक, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। फाइनली डिस्कस करते हैं थोड़ा लूना को। तो लूना ने अपना ट्रेंड लाइन यहाँ पे ब्रेक कर दिया है। आपको मैंने लूना सेल करने के लिए बोला था नाइन्टी थ्री डॉलर्स पे, और अब उसके बाद हम बाइंग का वापस वेट करेंगे सेवेंटी डॉलर्स के आसपास। इस सपोर्ट में मैं देखूंगा होल्ड करेगा तो मैं यहाँ बाइंग कर लूँगा, वरना हम फिर वापस से इसको नीचे फिफ्टी डॉलर्स पे पिक कर सकते हैं, ठीक है। तो लूना का हम वेट कर रहे हैं नीचे जाने का। फाइनली बात करते हैं फैंटम की। तो फैंटम ने बिल्कुल ही आग लगा दी कल, बहुत सारी अनाउंसमेंट हुई फैंटम को लेके एंड मोस्टली नेगेटिव थी। उसकी एक्सप्लेनेशन वीडियो मैंने बताई है। I am still holding my Fantom bags. हमने पहले भी देखा है फाउंडर्स को लीव करते हुए, तो यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मार्केट में थोड़ा सा इसको गिरावट देखने को मिलेगी, but zero point eight dollars is my target, जहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा और ऐड करने की सोचूंगा। इसके बाद Some coins to watch is E G L D. Again E G L D ने हमें बार बार अच्छा रिटर्न दिया है, आपको बार बार मैंने बोला है इसको बाय करने के लिए, तो अगर आपने नहीं किया तो अभी भी आप इसको कर सकते हो। थोड़ा सा वन ट्वेंटी डॉलर्स के आसपास बहुत प्यारा ये रहेगा आपका पिक, और अगर ये सौ डॉलर के नीचे कभी गया फ्यूचर में तो उसको यार पक्का पिक करना, भूलना मत इसको। And finally let's talk about bitcoin dominance. तो बिटकॉइन डोमिनेंस अभी भी इसी एरिया में घूम रही है, हमें 43.6% को बीट करना है। This is not going to cut it out. ठीक, हमें जो प्योर रिकवरी मिलेगी 43.6% के ऊपर ही मिलेगी। अभी भी मैं उससे स्टिक कर रहा हूँ, लेट्स सी वो वर्कआउट करता है या नहीं करता है। बाकी आज देखते हैं कि यूएस मार्केट्स कैसा ओपन करते हैं। रात के साढ़े आठ बजे यूएस मार्केट्स हमारे टाइम के हिसाब से ओपन होंगे एंड वो उनके हिसाब से भी काफ़ी ज़्यादा डंप या पंप आ सकता है मार्केट में। फिलहाल अगर हम मार्केट में एक जनरल ओवरव्यू देखें तो स्ट्रॉन्ग सेल का ही सिग्नल है, तो उसका मतलब है कि थोड़ा डाउनवर्ड्स खुल सकता है। विल सी क्या होता है। एस एन पी फाइव हंड्रेड के अगर हम सपोर्ट लेवल्स को चेक करते हैं यहाँ पे, तो हमें यहाँ पे एक अच्छे सपोर्ट पे ये मिल रहा है, बट ये सपोर्ट अगर ब्रेक करता है तो बहुत अच्छा हमें डंप देखने को मिल सकता है। लेट्स सी ये क्या कर पाता है, होल्ड कर पाता है नहीं कर पाता है। That is it for this video guys. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो यार प्लीज़ लाइक कर देना, नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना। अगर अगर आपको फैंटम की सिचुएशन के बारे में जानना है तो आप हमारी कल की वीडियो चेकआउट कर सकते हो। आज अपने मन का ही कोई वर्ड कमेंट कर दो। Thank you for watching.
बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकटी जैसे मैं ही वो जिसको ढूँढने की तुझको होड़ कर ले रोल नहीं तो होगी तोड़ फोड़ बना के मोर तेरा कर।